आज के अंक में हम लोग तुला राशि वालों के लिए कैसा रहेगा यह नया विक्रम संवत 2078 सन 2021 और 2022 अपने भीतर किन रहस्यों को समेटे हुए है, आइए शुरू करते हैं यह वीडियो। इस चैनल पे यदि आप नए हैं तो सबसे पहले इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और यदि वीडियो आपको अच्छा लगता है तो अपना एक छोटा सा लाइक they देना, उससे मुझे नए वीडियो बनाने का हिम्मत मिलता है, साहस मिलता है। और यदि वीडियो काम की समझ में आए तो आप उसको शेयर कर सकते हैं। मेरे प्यारे तुला राशि वाले जातकों, आपके ऊपर नवंबर सन 2020 से शनि की ढैया पुनः प्रारंभ हो चुकी है। आप अपने व्यवहार पर नियंत्रण करिए, क्योंकि आपका यह जो वर्तमान का व्यवहार है, इस व्यवहार से मित्रों की संख्या भी घट रही है और शत्रुओं की संख्या निरंतर बढ़ रही है। आप अपने व्यवहार से अपने लिए शत्रुओं को बढ़ाते जा रहे हैं। आप अपने ईगो को अपने बस में करिए, उसको नियंत्रण में करिए, अन्यथा की स्थिति में आप अपने आप को असहाय पाएंगे, अकेला पाएंगे। क्यों? शनि की ढैया चल रही है, शनि की ढैया चल रही है। मित्रों नमस्कार, मैं हूं विमल और स्वागत करता हूं आपका आपके ही YouTube channel पे, जिसका नाम है Vaidik Prakritik Jeevan. आपको अपने जबान से कटु शब्दों का प्रयोग कम करना है। मत बोलिए, कम बोलिए, बोलिए ही मत। जिस स्थान पे क्रोध की मात्रा बढ़ रही है वहां से बाहर निकल जाइए। अनायास रूप से अपने एनर्जी के प्रवाह को मत बिखेरिए, अपने ऊर्जा के प्रवाह को समेटिए, क्योंकि यही आपको आगे काम आने वाला है। धैर्य बनाए रखिए, सब आपके लिए सही होगा, मंगलकारी होगा। अपने स्वास्थ्य पर ध्यान दीजिए, अपने लिए एक स्वस्थ दिनचर्या का निर्धारण करिए। जमीन जायदाद से संबंधित मामलों में धनहानि का योग बना हुआ है। आप अपने पत्नी के स्वास्थ्य को लेकर के बहुत ही चिंतित रहने वाले हैं। पत्नी की बीमारी, पत्नी का रोग आपको तनाव देने वाला है। तो मानसिक रूप से मजबूत होने के लिए चंद्रमा को अपने अनुकूल बनाइए। चंद्र ग्रह कैसे आपके अनुकूल बनेगा उसके लिए मैं आई बटन पे लिंक दे रखा हूँ, नीचे आप चाहें तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जा कर के उसको देख सकते हैं। आपके मान सम्मान में कमी आएगी। माता के पक्ष से आपको लाभ मिलने का योग बना हुआ है। इस वर्ष आपको पारिवारिक सुख मिलने वाला है। जो आपको पारिवारिक सुख मिलने वाला है उसको ईश्वर का आशीर्वाद समझ के ग्रहण करिए। बहुत व्यर्थ की भागदौड़ जो जीवन में बनी हुई है, अस्त व्यस्त जीवन शैली जो बन गई है, जिसका निर्माण परिस्थितियों के कारण हो चुका है, हमारे कर्मों के आधार पर हो चुका है, उन परिस्थितियों को समझने का प्रयास करिए। जब शनि की ढैया चल रही है तो आपके सारे कार्य धीमी गति से संपन्न होंगे। आपको तड़पड़ाने की आवश्यकता नहीं है, यह मान के चलिए। कार्यों में धीमापन आ जाएगा, आपकी जो स्पीड है नेचुरल वह थम जाएगी, वह ब्रेक हो जाएगी, वह कम हो जाएगी और आपको बहुत तेज गति से चलना नहीं है। अपने स्पीड पर भी, अपने गति पर भी आपको नियंत्रण रखना है। अपनी योजनाओं को अपने मानसिक पटल पे ही छिपा के रखना है। अपने मूलभूत योजनाओं को सार्वजनिक मत करिए, अपने विरोधियों के साथ मत बताइए, क्योंकि आपके कौन विरोधी बन जाएगा आपको खुद मालूम नहीं है। आपके बाल बच्चों को शारीरिक कष्ट होगा, शारीरिक बीमारियां उनको घेरेंगी और उसके कारण आप परेशान रहेंगे। हालांकि आपके बंधु बांधवों के सामान्य उन्नति का योग बना हुआ है। शारीरिक, मानसिक, आर्थिक और पारिवारिक उलझनों से घिरे हुए रहेंगे इस वर्ष। भूमि, भवन, वाहन क्रय विक्रय का अच्छा समय नहीं है। माता पिता से मतभेद आपका रहेगा, अपने धर्म पत्नी से मतभेद आपका रहेगा। यदि आप विद्यार्थी हैं तो आप अध्ययन करने से आप जी चुराने लगेंगे, पढ़ा हुआ आपके मस्तिष्क में नहीं जाएगा, आपको विस्मरण हो जाएगा। और उसके लिए मैं एक वीडियो बना के रखा हूँ एग्ज़ाम फोबिया के नाम से। आई बटन पे क्लिक कर सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जा कर के उस वीडियो का आप अवलोकन कर लीजिए। माँ सरस्वती का प्रयोग उसमें बताया गया है, आपको लाभ मिलेगा। आपके विरोधियों की संख्या बढ़ रही है तो आप उन सारे कार्यों को बंद कर दीजिए, जिद छोड़ दीजिए। समय अनुकूल आने पे उस कार्य को आप करेंगे, आपकी कम से कम ऊर्जा उसमें व्यय होगी। शनि की यह जो दशा चल रही है आप सभी लोगों के ऊपर, उसका आपको उपाय बता रहे हैं। आप हनुमान जी महाराज की शरण ग्रहण करिए। यदि आप स्त्री हैं तो आपसे निवेदन है कि आप श्री कृष्ण की शरण में जाइए, और यदि आप पुरुष हैं तो श्री हनुमान जी महाराज बजरंग बली की शरण में जाइए। संकट मोचन महाराज बालाजी महाराज आपके ऊपर आशीर्वाद बनाए रखेंगे। शनि की कुदृष्टि का यह जो फल है, जो कि आपके कर्मों के आधार पर ही उपजा हुआ है, उसको आप सामान्य रूप से झेल जाएंगे। बहुत हताश नहीं होंगे, निराश नहीं होंगे, प्रताड़ित नहीं होंगे। आपको क्या करना है? आराधना करना है। यदि वासुदेव का आराधना करना है तो आपको एक मंत्र है, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। इस मंत्र का 108 बार आपको जप करना है। जप करने की संपूर्ण विधि आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं।
आई बटन पे क्लिक करके जान सकते हैं। हनुमान जी महाराज की शरण में यदि आप जाते हैं तो आपके लिए एक मंत्र मैं दे दे रहा हूँ। ओम हंग हनुमते रुद्रात्मकाय हुं फट। इस मंत्र से आपको 108 आवृत्ति इस मंत्र की करनी है और एक साथ में प्रयोग दोनों लोगों को करना है, चाहे स्त्री हो चाहे पुरुष हो। आपके लिए एक प्रयोग और करना है शनि का मंत्र ओम प्राम प्रीम प्रोम सह शनैश्चराय नमः। इस मंत्र का आपको जप करना है। हफ्ते में जब भी आपको समय मिले आप कर सकते हैं। जप करने की संपूर्ण विधि मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, आप मेरे पिछले वीडियो में जा करके उसको देख सकते हैं। अब प्रातःकाल सायंकाल करना क्या है? अगर आप हनुमान चालीसा करते हैं, यदि आप सुंदरकांड का पाठ करते हैं, यदि आप हनुमान जी महाराज की आरती गाते हैं तो आपको उससे लाभ मिलेगा। आप एक लाल कलम से सीताराम सीताराम भी प्रतिदिन लिख सकते हैं 108 बार। और आप ओम नमः शिवाय यह भी 108 बार किसी स्वच्छ पुस्तक पर, स्वच्छ कॉपी पर लिख सकते हैं, इससे भी आपको लाभ मिलेगा। हनुमान जी की आराधना आपको करना है, हनुमान जी की शरण में जाना है, उनको दीपक दिखाना है, अगरबत्ती दिखाना है, उनकी आरती गाना है और प्रार्थना करना है, प्रार्थना उनसे करना है। शनि के लिए कुछ और भी उपाय है मेरे पास, उसको मैं आपसे चर्चा कर देना चाहता हूं, जिससे कि यह वर्ष आपके लिए और सुखद परिणाम देने वाला हो। आपको शनिवार के दिन पीपल के वृक्ष में जल देना है और सायंकाल वहां पर एक दीपक जला देना है। बड़ा ही साधारण सा प्रयोग है, उसको आप कर लीजिएगा। एक प्रयोग और आप कर सकते हैं, जब प्रकृति आपके अनुकूल हो जाए, अर्थात वर्षा काल आ जाए, तो उस समय किसी स्थान पे आप निकल जाइएगा, अपनी साइकिल लेकर, मोटरसाइकिल लेकर, अपना कार लेकर के किसी दूर स्थान पे निकल जाइएगा। बंजर जमीन के आसपास कहीं बढ़िया जमीन, सरकारी जमीन देख लीजिएगा, वहाँ पर एक पीपल का वृक्ष अथवा एक बरगद का वृक्ष अपने हाथों से लगा दीजिएगा। पूरा भरोसा करिए, इससे शनि आपके सत्कर्मों से इतना प्रभावित हो जाएंगे, अपना सारा क्रोध त्याग देंगे, अपना सारा घृणा त्याग देंगे और आपको लाभ मिलने लगेगा। देवता आपके कार्यों में सहयोगी बन जाएंगे, कुल देवी, कुल देवता और पितृ।
आपका मार्गदर्शन करने लगेंगे। गुरु की कृपा आपके ऊपर बन जाएगी और आपके जीवन में सुख आने लगेगा। आप चाहें तो शनिवार का व्रत भी धारण कर सकते हैं। प्रातःकाल उठ करके सूर्य को जल देना है। साधारण और अत्यंत प्रभावशाली विधि मैंने बता दिया है, मेरे पिछले वीडियो में जा कर के आप देख सकते हैं, रिजल्ट अच्छा मिलने लगेगा। मित्रों, मैं हूं विमल और इसी तरीके से आप लोगों के लिए वीडियोस बनाता रहता हूं। यदि आप मेरे इस चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। यदि आपको अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक कर देना, इष्ट मित्र हैं उसको शेयर कर देना। अंत तक आप इस वीडियो पे बने रहें। बहुत बहुत धन्यवाद। प्रणाम स्वीकार करें।